Hi this is Jasmeet from Jasmeet classes. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, अपने घर पर सेव होंगे। तो गाइस, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आज से डेढ़ दो महीने पहले आपके थर्ड ईयर के एग्ज़ाम हुए थे ओपन बुक, ठीक है। ओपन बुक मोड में आपके एग्ज़ाम हुए थे थर्ड ईयर के और एक्स स्टूडेंट्स के। जैसे मान लो कहते हैं कोई स्टूडेंट कहते हैं थर्ड ईयर पास आउट कर चुका है, लेकिन कोई बैक आ रखी थी फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में, तो उनको हम बोलते हैं एक्स स्टूडेंट्स। और इसके साथ साथ जो स्टूडेंट्स कहते हैं थर्ड ईयर में आए थे उनके एग्ज़ाम हुए थे। अब बहुत से स्टूडेंट्स ने अपने एग्ज़ाम मिस कर दिए थे, यानी कि उन तक कहते हैं अपडेट नहीं पहुंच पाया या उस समय मतलब सिचुएशन ख़राब थी किसी वजह से, अगर आप अपने वो ओपन बुक एग्जामिनेशन नहीं दे पाए तो आप सबके लिए गोल्डन चांस आ चुका है। एक ऑफिशियल नोटिस आ चुका है SOL की वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। अब आपका फ़ेज़ टू होने जा रहा है एग्जामिनेशन का, ठीक है। ये कौन कौन किसका इसका होगा? एक तो होगा जो बच्चे ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के, और इसके साथ साथ जो स्टूडेंट हैं पीजी के, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन के सेमेस्टर फोर के, उनके ये एग्जामिनेशन फ़ेज़ टू के होने जा रहे हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पे दे रखी है कि ये हमको आपको ऐसे ऐसे इन्फॉर्म करें इस नोटिस के ज़रिए तेईस तारीख, ठीक है, दिल्ली यूनिवर्सिटी की हम आपका कहते हैं सेकेंड फेज़ में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने जा रहे हैं, उसका UG का और पीजी का, ठीक है। For the left over students who couldn't write semester annual examination in May June 2021 due to COVID nineteen, यानी कि जो बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, ठीक है, जून के अंदर कोविड की वजह से, उनका हम फेज़ टू करवाने जा रहे हैं। In this regard, the School of Open Learning will open portal up to 38 August Monday for all eligible final year students and semester 4 PG students for filling the examination form. अब देखिए, आप सभी लोग जानते हैं कि एनुअल मोड में थर्ड ईयर में कहते हैं एक ही फॉर्म होता है जिसको हम बोलते हैं एग्जामिनेशन फॉर्म। उसका मतलब क्या होता है कि आपको हर साल कहते हैं फ़ीस पे करनी होती है, उसी को ये लोग एग्जामिनेशन फॉर्म बोलते हैं। अगर आपने फ़ीस पे कर दी थी और अगर आपने एग्ज़ाम नहीं दिया तो अभी के लिए आपको कहते हैं कुछ नहीं करना। लेकिन हो सकता है जैसे लेट सपोज बहुत से स्टूडेंट्स होंगे या कहते हैं कुछ स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने अपनी फ़ीस ही पे नहीं करी थी, ठीक है। अगर आपने इस साल के लिए, आपको पता है कि हर साल फ़ीस जाती है आपकी, जैसे आपकी फर्स्ट ईयर की गई, सेकेंड ईयर की गई, अब आपकी थर्ड ईयर की गई, तो अगर आपने फ़ीस ही पे नहीं करी थी थर्ड ईयर की, तो अब आप अपनी फ़ीस पे कर सकते हैं। अपना SOL का स्टूडेंट डैशबोर्ड लॉगिन करना, तीस अगस्त तक कहते हैं आप वहाँ पर जाके अपनी फ़ीस पे कर सकते हैं। बाकी जिन स्टूडेंट्स ने फ़ीस पे कर रखी थी, एग्ज़ाम नहीं दे पाए, अभी के लिए उन्हें कुछ भी नहीं करना, बस वेट करना है अगले अपडेट का और हमारी वीडियोस का। The students are strictly advised to keep in touch with the S O L website, यानी कि प्रॉपर तरीके से टच में रहें वेबसाइट से एस ओ एल की and their respective student dashboard regularly for the latest update. जो आपका स्टूडेंट डैशबोर्ड है उसको भी आप रेगुलरली चेक करते रहें, ठीक है। इसके साथ साथ आप सबके बहुत से डाउट्स होंगे जो स्टूडेंट्स थर्ड ईयर के एग्ज़ाम दे चुके हैं कि हमारे रिज़ल्ट कब तक आएंगे। तो आपको बता दूं कि थर्ड ईयर के रिज़ल्ट्स सितंबर तक आ सकते हैं, ठीक है। चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग इससे ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए। बट हालांकि ये एस ओ एल वाले हैं तो आगे ये लोग कहते हैं आगे अपनी डेट को एक्सटेंड भी कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए जो अपडेट मेरे पास है सितंबर तक आपके रिज़ल्ट आ चुके हैं, कोई भी डेट फाइनल नहीं है कब आएंगे। तो वेट कर लीजिए, इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिए जो आपके दोस्त हैं जिनके एग्ज़ाम रह गए थे, ताकि उनका साल ख़राब ना हो। क्योंकि आप जानते हैं कि एनुअल बोर्ड में साल में सिर्फ एक ही बार एग्ज़ाम होते हैं। अगर आपने अभी भी एग्ज़ाम नहीं दिए तो आपका पूरा एक साल ख़राब हो जाएगा और देन आपको दोबारा नेक्स्ट ईयर जून के आसपास एग्ज़ाम, जून के आसपास आपको एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। तो आई होप कि आप सबके जो भी डाउट्स हैं, अब सभी डाउट्स दूर हो चुके हैं। तो मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में। वर्क हार्ड, से सेफ। वीडियो को लाइक करना और चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करके, ताकि आप सभी को आने वाली सभी वीडियो से नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम से मिल जाए। क्योंकि आने वाले कहते कुछ दिन आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, खासकर जिन स्टूडेंट्स के रिजल्ट नहीं आए हैं और खासकर जिन स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम नहीं हो पाए थे ओपन बुक के, ठीक है। तो वेट कीजिए अगली ऑफिशियल अपडेट का और ऑफिशियल वीडियो का। Thank you so much.